मैं M S Ali from Saran Bihar and you are watching Miracle Unique classes. मैं फिर से ले आया हूं आपके लिए एक छोटी सी वीडियो और आज की इस छोटी वीडियो में आपकी एक गलती की सुधार होने वाली है। यानी आप कई सालों से जो गलतियां करते आ रहे होंगे ना, यानी जो गलती आपसे होती आ रही होगी वो गलती नहीं होगी इस वीडियो को देखने के बाद। आप सोच रहे हो कि वो कौन सी गलती है आपकी जो आप कई सालों से करते आ रहे हो। हो सकता है कि आप नहीं कर रहे हो, आपको पहले से पता हो, लेकिन ये भी हो सकता है कि आपको पता नहीं हो, क्योंकि आई गारंटी यू कि सेवेंटी परसेंट लोगों को, अच्छे अच्छे लोगों को, पढ़े लिखे लोगों को भी ये दो शब्दों के बीच के फ़र्क का पता नहीं रहता है। खैर, मैं आपसे एक बात पूछता हूँ कि जब कोई आपकी मदद करता है, यानी आपको सपोर्ट करता है या आपकी हेल्प करता है, तो आप उसे क्या कहते हो? जब कोई आपको तारीफ़ें करता है, यानी आपकी जब तारीफ़ होती है, आपकी जब प्रशंसा होती है, है ना, एडमायरेशन होती है, तो आप क्या कहते हो? आप सौ बातों की एक बात कह दोगे हिंदी में धन्यवाद, उर्दू में कहना चाहो तो शुक्रिया कह दोगे, अगर इंग्लिश में कहना चाहो तो आप कहोगे कि थैंक्स या थैंक यू कह देंगे। तो दो गलती इन इसमें है जो कि मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ। किसमें? ये थैंक्स और थैंक यू में दो गलती। पहली गलती क्या है वो मैं आपको क्लियर करा दूं कि जब आप प्रोनाउंस करते हो ना, जब आप प्रोनाउंस करते हो थैंक्स या थैंक यू, ये बिल्कुल गलत करते हो। वो थ नहीं होता है, वो त होता है, यानी थैंक्स है ना, थैंक्स। और थैंक यू की बात करें, थैंक यू तो थ नहीं आता, वो त आता है, थैंक यू। इस तरीके से, यानी ब्रिटिशर्स अपने टंग में यानी थ का साउंड वो नहीं रखते हैं, वो थ को त मानकर चलते हैं। एंड और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको अगली वीडियो में कभी बताऊंगा कि ब्रिटिश और अमेरिकन जो इंग्लिश है उसका जो प्रोनाउंसिएशन है, उन दोनों के बीच में फ़र्क क्या है, थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस है। तो हम अब मुद्दे की बात करते हैं। मैं ले आया हूं आज आपके लिए थैंक्स और थैंक यू के बीच का फ़र्क। मैं बोलूँगा कि इन दोनों में क्या फ़र्क है, तो आप कहोगे कि कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, है ना। धन्यवाद या शुक्रिया कहना हो तो थैंक्स कह देंगे, और आपको धन्यवाद या आपको शुक्रिया ऐसा कहना हो तो थैंक यू कह देंगे, यानी यू को ऐड कर देंगे। लेकिन भाई मेरे, ये आपकी बहुत ही बड़ी मिसकॉन्सेप्शन है, बहुत ही बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग पली हुई है आपके अंदर कई सालों से, जो कि आज इस वीडियो में मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ। तो शुरू करते हैं आज का लेसन, आज की वीडियो। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ फॉर्मल और इनफॉर्मल की। फॉर्मल कहने का मतलब है, है ना, रेस्पेक्ट, रेस्पेक्ट, और इनफॉर्मल कहने का मतलब है जिसमें रेस्पेक्ट ना हो। जब आप अपने से बड़ों से बात करते हो या अपरिचित लोगों से बात करते हो, अजनबियों से बात करते हो, तो कैसे बात करते हो? आप तो रेस्पेक्टफुल तरीके से बात करते हो ना, फॉर्मली बात करते हो। और जब आप जाने पहचाने लोगों से बात करते हो, लेकिन वो जाने पहचाने लोग आपके दोस्त की उम्र के होते हैं, आपसे छोटे होते हैं या आपके रिश्तेदार होते हैं, पर आपसे छोटे होते हैं या आपकी बराबरी के होते हैं, तो आप कैसे बात करते हो? इनफॉर्मली बात करते हो। यानी तुम से बात करते हो इनफॉर्मली, या उससे भी ज़्यादा इनफॉर्मली बात करते हो तो तू से बात करते हो। लेकिन जब रिस्पेक्ट की बात आती है तो आप आप से बात करते हो, करते हो ना, आपसे बात करते हो। तो यही दोनों के बीच का फ़र्क मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि जब कभी भी फॉर्मली आपको किसी को धन्यवाद प्रकट करना हो, यानी शुक्रिया अदा करनी हो, तो आप सिर्फ थैंक्स मत कहना, आपको थैंक यू कहना होगा।
याद रखिएगा, वरना पढ़े लिखे लोगों के बीच, हाईली क्वालिफाइड लोगों के बीच आपका मजाक भी उड़ सकता है। वो सोचेंगे कि शायद आपकी इंग्लिश उतनी अच्छी नहीं है और आपको गुड मैनर भी नहीं आता है, यानी आपको शिष्टाचार भी नहीं आता है। सो आप अपने से बड़ों के साथ thank you कहिएगा, कभी भी आदत बना लीजिए। ये अच्छी आदत है कि कोई आपकी मदद करे, कोई आपकी प्रशंसा करे, है ना। तो वहाँ पर जो आप thanks या thank you कहते हो उसमें आपको thank you कहना होगा, आपको thanks नहीं कहना होगा, क्योंकि thanks informal है। और ठीक इसको दूसरी तरह जब अपने दोस्तों से बात करते हो, अपने से छोटों से बात करते हो, या आपसे कोई उम्र में थोड़ा बहुत बड़ा भी है लेकिन आप इनफॉर्मली बिहेव करते हो या बात करते हो, तो वैसे लोगों के साथ आप thanks कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो यही दोनों के बीच का फ़र्क है जो मैं कई दिनों से देखता आ रहा हूँ या कई सालों से मैं सुनता आ रहा हूँ, क्योंकि मैं एक टीचर हूँ, अक्सर सुनता हूँ, देखता हूँ बच्चों के बीच कि उन दोनों को, यानी उन लोगों को ये पता नहीं चलता है कि thanks और thank you में फ़र्क क्या है। उनको लगता है कि बस छोटे रूप में कहना हो तो thanks कह देंगे और बड़े रूप में कहना हो तो thank you कह देंगे। तो आज के बाद उम्मीद करता हूँ आपसे ये दो गलती नहीं होगी। पहली गलती कि इसको प्रोनाउंस करोगे तो thanks कहोगे, thank you कहोगे, और जब यूज़ करना हो तो आप फॉर्मल इनफॉर्मल का ध्यान ज़रूर रखिएगा, उम्र का लिहाज ज़रूर कीजिएगा, रिस्पेक्ट का भी आपको लिहाज करना होगा। चलिए कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें आपको मैं बता देता हूँ, यानी फॉर्मल तरीके से thanks और कैसे आप कह सकते हो, है ना। Thank you तो मैंने आपको बता दिया, इसके बाद आप कह सकते हो thank you very much, thank you so much, है ना। इस तरीके से आप कह सकते हो thank you very much, thank you so much, इस तरीके से आपको कहना होगा फॉर्मली। यानी तीन हुए आपके लिए फॉर्मल, कौन कौन से? पहला thank you, दूसरा thank you very much, तीसरा thank you so much. अब इनफॉर्मल की बात करें तो जहाँ पर मैंने आपको thanks बताया था, तो thanks के बदले आप कह सकते हो many many thanks, a lot of thanks, या फिर thanks, इस प्रकार से आप कह सकते हो, या बास्केट फुल ऑफ thanks, है ना, a great deal of thanks. बहुत सारे तरीके हैं इनफॉर्मल, इनफॉर्मली बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन आपको ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, क्योंकि अगर मैं आपको ज़्यादा बताऊं तो आप भी कंफ्यूज हो जाओगे ना, इसलिए ज़्यादा नहीं बताऊंगा। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के बीच शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि उन लोगों से जो गलतियाँ जाने अनजाने में कई सालों से होती आ रही होंगी वो गलतियाँ नहीं होंगी उनसे भी, है ना। और वो लोग भी आपको आभार प्रकट करेंगे, धन्यवाद प्रकट करेंगे, क्योंकि ऐसी जानकारी तो पा कर के कोई भी खुश हो ही जाएगा, क्योंकि ये बहुत बड़ी गलती है। तो आपका काम है लोगों की गलतियों पर पर्दा डालना, उन्हें मना करना, फॉरवर्ड करना कि ऐसी गलती आप ना करो पढ़े लिखे होकर भी, नहीं तो शिक्षा का मजाक उड़ जाता है ना। सो डियर students, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दो दिन बाद। तब तक के लिए bye bye, take care of yourself.